सिक्किम, पाक्योंग हवाई अड्डे पर उड़ान सेवाएँ फिर से शुरू। आइए जानते हैं कि पाक्योंग हवाई अड्डे की सेवाओं को पहले क्यों निलंबित कर दिया गया था। सिक्किम के पाक्योंग हवाई अड्डे पर उड़ान सेवाएँ मंगलवार को फिर से शुरू हो गईं, जो पिछले साल अक्टूबर में परिचालन कठिनाइयों के कारण निलंबित कर दी गई थीं। उन्होंने कहा कि सेवाओं के निलंबन से राज्य के लोगों को असुविधा हुई, इसके अलावा सिक्किम के पर्यटन उद्योग पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा। अधिकारियों ने कहा कि नियमित उड़ान सेवाएँ 26 मार्च से दिल्ली के लिए दैनिक उड़ान के साथ शुरू होंगी। इससे पहले स्पाइसजेट एकमात्र वाहक था जो इस मार्ग पर सेवाएँ चलाता था। ये पाक्योंग से दिल्ली और कोलकाता के लिए दैनिक उड़ानें संचालित करता था। मुख्यमंत्री प्रेम सिंह तमांग ने इससे पहले नागरिक उड्डयन महानिदेशालय डीजीसीए को उड़ान सेवाओं को फिर से शुरू करने के लिए लिखा था। पाक्योंग हवाई अड्डा राज्य की राजधानी गैंगटॉक से 26.8 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। पश्चिम बंगाल के सिलीगुड़ी में व्यस्त बागडोगरा हवाई अड्डा गैंगटॉक से लगभग 123 किलोमीटर दूर है। इससे पहले, एक अधिकारी ने कहा था कि पाक्योंग एक वीएफआर विजुअल फ़्लाइट रूल्स हवाई अड्डा है और इसमें इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग की सुविधा नहीं है। इस हवाई अड्डे से संचालित करने के लिए आवश्यक न्यूनतम 5000 फीट है, जिसे वर्ष के अधिकांश दिनों में हासिल करना मुश्किल है, खासकर सर्दियों के महीनों के दौरान। एयरलाइन ने एक बयान में कहा, हमारे यात्रियों को असुविधा से बचाने के लिए उड़ान संचालन अस्थायी रूप से निलंबित कर दिया गया था।